बिग बॉस 17 के कंटेस्टेंट MunawarFaruqui एक बार फिर चर्चा में आ गए हैं। इस बार मुनावर के ऊपर बिग बॉस 17 की कंटेस्टेंट और मुनावर की एक्स गर्लफ्रेंड AyeshaKhan ने उनके ऊपर अपनी वाइफ को चीट करने का आरोप लगाया है। दरअसल आयशा खान अंकिता लोखंडे से बातचीत करते समय उन्हें बताती हैं कि जब मुनावर लॉकअप शो में थे तब उनका तलाक नहीं हुआ था, फिर भी वो नाजला को डेट कर रहे थे। मुनावर ने नाजला के साथ मिलकर अपनी वाइफ को धोखा दिया है। मुनावर ने तलाक के बाद अपनी बीवी को ऐसी जगह भेज दिया था कि वह वहां से मुनावर के खिलाफ कुछ भी ना बोल सके। मुनावर जब नाजला के साथ थे तब उनकी एक्स वाइफ मुनावर के लिए बहुत रोती थी और वह बार-बार वीडियो कॉल करके मुनावर से एक ही सवाल पूछती थी, आखिर वो ऐसा क्यों कर रहे हैं। आपको बता दें कि अभी मुनावर की एक्स वाइफ की शादी दूसरी जगह हो चुकी है। आगे उन्होंने बताया है कि ये बात नाजला ने खुद आयशा को बताई है कि मुनावर ने अपनी एक्स वाइफ को चीट किया है। आपको बता दें कि बिग बॉस का लेटेस्ट प्रोमो सामने आया है जिसमें आयशा को मुनावर रोकने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो नहीं मानती, बल्कि इस दौरान उनका गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच जाता है। वो उनसे कहती हैं कि सो से जाते जाते मैं चिथड़े उड़ाकर जाऊंगी। आपको बता दें कि सोशल मीडिया पर भी मुनावर के खिलाफ hashtag save girls from Munawar के नाम से हैशटैग चलाए जा रहे हैं। अब ऐसे में देखना ये होगा कि AyeshaKhan के आरोप में कितनी सच्चाई है। इस पूरी खबर को लेकर आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं।